साथियों बेलकम बैक आप सभी लोग का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फीर मेरे टू चैनल पर आज 31 अगस्त है और आज हम लोग देखेंगे अप्तियक स्वागत से समझे जुड़े हुए महापूर्ण समसमाई घटना करम और जिसमें रास्ट्रिय अंतरास्ट्रिय एक खेल जगत से समझे तो वो सभी घटना करम जो आपके एकजाम में पूछे जाने की सबसे जाना समवना बोले कर में आया हूँ तो चलिए शुरू करते हैं आज के दिन का कुछ समसमाई घटना करमों से आप जहां भी होंगे स्वस्थ होंगे स्वरचित होंगे अपने लक्ष के परती एकागरचित होकर काम कर रहे हूं तो चलिए शुरू करते हैं पहला एक इंपोर्टेंट सैड निव्ज है भारत के लिए कि एक्तिस अगस्त को भारत रत्म पूर्व राश्पती पर्णा मुखर्णी का 84 वर्सक्यों में निधन हो गया एक बहुत ही बरिष्ट नेता एक पर्तिकवासाली व्यक्ति जो भारत के अलग-अलग मंत्रालेयों की जिम्वारी संभाला और अंत में राश्पती पद को भी सुसोबित किया कॉंग्रेस के बरिष्टम लिदर में से एक पर्नदा आज हमारे बीच नहीं है यह ध्यान रखना तो पर्णमुखर्णी का निधन हो गया 84 वर्सकुमें इनके जो भी राजनितिक सफर है उस पर हम लोग बाद में चर्चा करेंगे जब आगे का तो पर्ग मनाया जाता है जिसको ओनम कहते हैं ध्यान रखना एकसर पूछता और केरल के मलयाल bend chapter होता करेंडर का एक महीना है चिंगम और चिंगम महीने में ही ये उट सब बना जाता है और ध्यान रखना है कि चिंगम साल में अगास्त या सितंबर के आस पास पड़ता है तो जैसे हिंदी कलेंडर है जैसे एंग्रेजी कलेंडर वह सही मल्यालम कलेंडर है और मल्यालम कलेंडर है चिंगम महीने में ये ओनम मल्यालम या केरल में सिल्वरेट किया जाता और ध्यानकना ये ओनम फसल उच सब के तोर पर मनाते हैं कि फसल जब पूरा हो जाता है तो उस उसके खुसी के रूप में वहां के लोग ओनम एक बड़े प्योखार के रूप में नाते हैं जो दस दिनों का चखलने वाला प्योखार है तो ध्यान लखना है ओनम केरल से समंदित है बार पर एक्जाम में पूछा जाता है नेक्स्ट है कि भारत बहुपच्छे सैन अभ्यास कवकाज 2020 ये धियान अपना है नाम क्या है कवकाज 2020 सैन अभ्यास है और बहुपच्छे मतलब कई देश इसमें सामिल होने वाले थे जिसमें मुकरूप से रूस चीन और भारत इस सैन अभ्यास में पाटिसिपेट करने वाले थे भारत अपनी सेना के एक सदस्थ की टीम को भेजने वाला भी था लेकिन भारत ने इसमें सामिल होने से मना कर दिया कारण कि चीन के साथ सैन अभ्यास भारत नहीं करना चाहता चुकि चीन और भारत के बीच सीमा विवाद चल रहा है और देख रहे हैं कि कल भी कुछ सैनिक संघर्स हो गया है जिसमें क्या हुआ है कि रुश के साथ यह सैन भिस होना था तो ध्यान रखना है यह बड़ा यूज है यह ऐस सैनिक को नाम याद प्रधर्देस या संरशनात्माक्ता को बढ़ाने का एक बड़ा माधियम है ये कला जो आंध पर्देश के विसाका पत्नम जीले का एक अपना कला है जिसमें लकडी के खिलोने बनाये जाते हैं बहुत सुंदर-सुंदर तो ध्यान लखना है तो एति कोपक का कहां का है कला इसको बढ़ावा देना चाहिए और इसको लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करना चाहिए तो आपसे पूछा जा सकता है नेच्ट है लेवनौन लेवनौन एक पश्मी एस्याई देश है जिसकी सिमाएं इजरायल सीरिया इन सबसे टच करती है और बहुत ही सेंसेटिव संबेदन सील देश है और इस लेवनौन में एक नए परधान मंत्री की निक्ती हुई है और उनका नाम है मुस्तफा अधीर तो मुस्तफा अधिर यहां के नए पर्धान मंत्रियों में ध्यानक नाएक लेवनान में जो लेवनान की राजधानी है बेरूत यहां पर बंबिस्फुट हुआ था और जिसके कारण जनता में काफी अक्रोस था और इसी अक्रोस को ध्यान दे करके सांथ करने के लिए यहां के जो पूर पर्धान मंत्री थे हस दियाब हस दियाब ने अस्कीफा दे दिया और इनके अस्कीफा के बाद नए पर्धान मंत्री बने गए मुस्तफा अधिर पूछा जासकता कि जो चर्चा में है नहींग में परधान‌मंत्री दुनिया का सबसे बड़ा ट्वाइ tap वीजियान गजरात के गांधी नगर के नजदीक बनेगा गांधी नगर में बनेगा राधधानी है गुजरात की और ये दुनिया का सबसे बड़ा ट्वाइ संग्राले होगा जहां पर 11,00,00 ट्वाइ रखे जाएं जिसमें बच्चों को नए नए सीजन सिल्टा के बारे में अपने संस्कृति के बारे में और कई इनोवेटिव आइडिया को विक्सित करने में मदद करने के लिए परियास किया जा रहा है ध्यान लकना है कि ये मुजियम 30 एकड़ में बनेगा और जिसमें 11,00,00 खिलाउनों को रखा जाएगा बच्चों को देखने के लिए तो दुनिया का सबसे बड़ा टॉय मीजियम भारत में गुजरात राज के गांधी नगर में बनने जा रहा है ये ध्यान देंगे तो दुनिया का सबसे बड़ा टॉय मीजियम होगा ये ध्यान देना आगे चलें तो एक पुस्तक का चर्चा में और पुस्तक भारती सेनद वर प्रकासित किया गया और पुस्तक जो प्रकासित किया अथारित है फिल्ड मारसा जैम आधारित पर तो इनके कार्ज शैली पर इनके जीवन पर अधारित है पुस्तक है क्योंकि होने 1971 के युद में एक अलग घुमिका निभाया और इन ही के चलते बांगला देश को अजादी मिली तो ध्यान रखना है तो फिल्ड मार्सल सैम मानिक सौपर अधारित कुस्तर नामे नेशनल सिकुरिटी चैलेंज यांग स्कॉलर्स प्रस्पेक्टीव सेना द्वार भारत पाकिस्तान युद में एक बड़ी भूमी का निभाया था 1971 के युद में तो ध्यान देना है एक चर्चित कुछ तक है जो परकासित हुआ है दो न्यूज है खेल से समझ बहुत इंपॉर्टन ब्रीक्स से बहुत सारा न्यूज जा रहा है पहले भी हम करें ते फिर मे 2021 इसी के तहर ब्रीक्स खेलो कायोजन करने कायोजना पर याद रखना है पुछा जा सकता है कि 2021 काहा होगा तो भारत में होगा और ब्रीक्स हमने कहा है कि बहुत बड़े पांच देशों का संगठन है जिसमें ब्राजील है, रसिया है, इंडिया है, चाइना है, सौथ फिरकार तो इन सम्मिल करके एक खेल खायोजन करते हैं इसका आयोजन 2021 में भारत के नतरगत होगा यह ध्यान रखना, एक न्यूज है, रूस और भारत से जुड़ा हुआ, भारत रूस दो हजार बीस ऑनलाइन फीडे सत्रंज उलंपियाड का संजुख बीजेता बना, तो सत्रंज में भारत ऐसे भी बहुत आगे है यहां दिमाग से खेलना होता है और दिमाग में भारत में परतिभाओं की कमी नहीं है तो फीडे जो अंतरास्टी यह सत्रंज महासंग है, फीडे, एफ आई डी इ, फीडे, जो सत्रंज का पूरे वर्ल अस्तप पर आयोजन करती है तो यह ऑनलाइन ओलम्पियाड था और इस ऑनलाइन ओलम्पियाड में पहली बार भारत पहुचा था यह धियान लखना है, फाइनल में भी यह था करुपमरूस को भोसित किया जा चुका था लेकिन भारत के खिलाडियों ने अपना दावा प्रस्तूत किया कि यह जो खेल हुआ है वो प्रपरली नहीं हो पाया और किसी टेक्निकल प्रब्लम की बज़ा से हम लोग अच्छे से नहीं खेल पाये या हमारा प्रदस्तूत को देखा नहीं जा सका और जब चेक किया गया फीडे द्वारा जो महासंक का महासंक का जो फीडे काम करता है सत्रण इनके अब्जर्वेशन के बाद इन दोनों को फिर फाइनली स्वन पदक देख करके विजेता घुसित किया गया तो ध्यान लखना है ऑनलाइन फीडे सत्रण उलम प्याड 2020 का व आपकी एकजाम से समझे था जिसको हम सेलेक्ट करके लाए थे और आपके सामने रखा तो इसको देखें याद रखें और continue क्लास को करते रहें बीच बीच में गैट न करें जहां रहें सुरस्त रहें सुरचित रहें फिर मिलेंगा बनोगा साम के क्लास में सब्जेक्ट के जो बीच से चलता है उसमें तो थेंक यू आज क्लास साम में जो होगा उसमें कोस्टन आपर होगा फिजिक्स का सिंपल पेंडूलम का तो आप लोग देख लेंगे रिवाइज कर लेंगे ताकि कोस्टन में एक भी गलती नहीं 100% सही होना चीए और फिर मिलते हैं साम के क्ल